नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। Welcome back to my channel study with neha mam. आज हम पढ़ने वाले हैं साफ सफाई के लिए गांव के प्रधान को आवेदन पत्र, यानी कि आपके गांव में बहुत ही ज़्यादा गंदगी है, आपको उसकी सफाई के लिए अपने गांव के प्रधान के लिए एक पत्र लिखना है। बहुत ही सरल, बहुत ही आसान ये पत्र है, आपको एक बार में ही बहुत ही अच्छे से समझ आ जाएगा। अब हम इसको शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लिखते हैं सेवा में श्रीमान ग्राम प्रधान। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने गांव का नाम लिखना है, जिला लिखना है और प्रदेश का नाम लिखना है। उसके बाद हम लिखते हैं विषय, गांव के प्रधान को सफाई के लिए आवेदन पत्र। जिस भी विषय पर आप application लिखते हो वह विषय यहाँ पर लिखा जाता है। महोदय श्रीमान, मैं आपके गांव का निवासी हूँ। मेरा नाम मोहन और पिता का नाम हरिनाथ है। मैं अपने गांव के वार्ड पाँच का निवासी हूँ। मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि मेरे वार्ड में बहुत गंदगी फैली हुई है, नालियाँ भी काफ़ी दिनों से साफ नहीं हुई हैं, जिसके कारण मच्छर फैल रहे हैं। अतः आपसे नम्र निवेदन है कि आप यहाँ की सफाई करा दें। इसके लिए मैं आपका सदा आभारी रहूँगा। उसके बाद आपको यहाँ पर धन्यवाद लिखना है। आपका विश्वासी नाम और समस्त ग्रामवासी यहाँ पर हस्ताक्षर। यहाँ पर आपको दिनांक लिखनी है, जिस तारीख को आप application लिखते हो, पत्र लिखते हो, वह तारीख यहाँ पर लिखी जाती है। यह था आपका साफ सफाई के लिए गांव के प्रधान को आवेदन पत्र। बहुत ही सरल, बहुत ही आसान है। आप एक बार दो बार इसका रिवीजन कर लेना, आपको बहुत ही अच्छे से समझ आ जाएगा। और यदि आपको कुछ और भी पढ़ना हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।